हेलो जी व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है ज़ैन। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप शॉर्ट वीडियोस को कैसे एडिट कर सकते हैं। आपने टिकटॉक पे अपलोड करनी है, स्नैक पे करनी है, फेसबुक पे रील की फॉर्म में, Instagram पे पोस्ट करनी है, YouTube शॉर्ट वीडियो में पोस्ट करनी है। YouTube बहुत ज़्यादा शॉर्ट वीडियोस को प्रमोट करता है और वीडियोस के ऊपर व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आते हैं। इसके पीछे वजह यह है कि अब ज़्यादातर लोग शॉर्ट कंटेंट की तरफ मूव कर रहे हैं, उनके पास टाइम नहीं होता और वो जल्दी जल्दी ज़्यादा कंटेंट जो है ना वो कंज्यूम कर लेते हैं और अपना टाइम वेस्ट कर लेते हैं। तो शॉर्ट वीडियोस एडिट कैसे की जाती हैं, शॉर्ट वीडियोस की रेशियो कौन सी होती हैं, कैसे रिकॉर्ड करनी चाहिए, उसके बारे में भी बता देता हूँ। बट इस वीडियो में जस्ट एडिटिंग के हवाले से बात करेंगे। कंप्लीट डिटेल है। मेरा नाम है ज़ैन, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे हेल्पफुल कंटेंट मैं इसी चैनल पर पोस्ट करता रहता हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें शेयर कर दूँ। शॉर्ट वीडियो जो होती है ना, आ, उसकी ड्यूरेशन ऑफिशियली सिक्सटी सेकेंड एक मिनट की होती है। अगर आप एक मिनट की एग्जैक्ट बनाते हैं सिक्सटी सेकेंड की तो वो शॉर्ट वीडियो में काउंट होगी। अगर आप उसे एक मिनट से थोड़ा सा भी ज़्यादा बना देते हैं तो वो शॉर्ट में काउंट नहीं होगी। आप दस सेकंड, पंद्रह सेकंड, बीस, पच्चीस, तीस सेकंड, चालीस सेकंड, जितने मर्ज़ी एक मिनट के अंदर अंदर सेकंड्स की बना सकते हैं। बेस्ट ये है कि आप fifty eight, fifty nine, fifty seconds तक की ही वीडियो को रिकॉर्ड करें। उसके बाद रेशियो के बारे में बात कर लेते हैं। ये तो टाइम ड्यूरेशन के बारे में मैंने बात की। बहुत सारे लोग वीडियो इस तरह रिकॉर्ड करते हैं, इस डायरेक्शन को कहते हैं हॉरिजॉन्टल और इस डायरेक्शन को कहते हैं वर्टिकल। टिकटॉक पर जो वीडियोस देखते हैं वो इसी सी तरह आप स्क्रॉल करते हैं ना, तो वो इस तरह कैमरे से बनाई जाती हैं। इस डायरेक्शन को कहा जाता है वर्टिकल। बेस्ट रिकमेंडेशन ये है कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करें शॉर्ट वीडियो, तो इस एंगल से आप रिकॉर्ड करें। अगर आपने इस एंगल से कर लिया है तो उसको आप इस एंगल में कर सकते हैं। अगर हॉरिजॉन्टल वीडियो है तो आप वर्टिकल में कर सकते हैं। उसके बारे में भी आपको बता दूंगा। I hope कि आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे। जब भी आपने वीडियो रिकॉर्ड करनी है, आपने अपने मोबाइल को कुछ इस तरह से वर्टिकल रखकर रिकॉर्ड करनी है। YouTube की जो रेशियो होती है वो हॉरिजॉन्टल होती है, सिक्सटीन नाइन रेशियो, ठीक है। अब आपने जो शॉर्ट बनानी है वो नाइन सिक्सटी रेशियो में बनानी है। टिकटॉक, स्नैक के ऊपर, रील्स, इन सब प्लेटफॉर्म पर जो शॉर्ट वीडियोस अपलोड होती हैं उनकी नाइन सिक्सटी रेशियो होती है। मैं जो एडिटर यूज़ करूँगा उसका नाम है कैपकट। कैपकट को आप प्ले स्टोर से ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। आ, सुनने को मिला है, मैं पाकिस्तान से हूँ कि इंडिया में कैपकट प्ले स्टोर से इंस्टॉल नहीं हो रहा, तो बहुत सारे डिफरेंट मेथड्स को फॉलो करके लोग डाउनलोड कर रहे हैं। आप भी कर सकते हैं, इसके लिए डिफरेंट वीडियोस अवेलेबल हैं। आप गूगल पे सर्च करेंगे कैपकट ए पी के फाइल तो वहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हो। सबसे बड़ी वजह यह है कि इसके अंदर बेसिक वीडियो एडिटर के तमाम टूल्स मिल जाते हैं। उसके अलावा फ्री है, आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेनी नहीं पड़ती। तो जैसे ही आप न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज़ अगर आप और भी एडिटर यूज़ करें तो आपको इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। देन आपने अपनी वीडियो सेलेक्ट करनी है जिसको आप एडिट करना चाहते हैं। तो मैं ये वाली वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज।
मेरी वीडियो ऑलरेडी टिकटॉक स्टाइल में है, ऑलरेडी वर्टिकल मोड में है, तो अगर आपकी भी वीडियो है तो आपने ऐड के ऊपर क्लिक कर लेना है। अगर आपकी वीडियो किसी और डायरेक्शन में बनी हुई है, इस तरह से हॉरिजॉन्टल बनी हुई है, तो आपने वीडियो को भी इसी तरह से ऐड कर लेना है। फिर आपने क्या करना है, मेरा तो यहाँ पर रेशो ना ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुकी है क्योंकि मेरी बनी हुई वर्टिकल में है, तो आपने नीचे थोड़ा सा आना है, रेशो पे क्लिक करना है। यहाँ पर एक रेशो मिलेगी नाइन सिक्सटीन टिकटॉक स्टाइल वाला, तो इस पर आपने क्लिक करना है, तो आपकी जो रेशो हो जाएगी वो टिकटॉक की हो जाएगी। ठीक हो गया। देन आपने लेयर पे क्लिक करना है, आप इसको जूम करना चाहो और जूम इन आउट, ठीक है, जूम करना चाहो या जूम आउट करना चाहो वो आप कर सकते हो। यहाँ तक आप अंडरस्टैंड करिए कि वीडियो को आ, कैसे प्रोजेक्ट की फॉर्म में कैपकट में या किसी भी एडिटर में ऐड करना है। उसके बाद बात आ जाती है इसके ऊपर आपने एडिटिंग करनी है, वो कैसे करनी है उसके बारे में बता देता हूँ। मेरी वीडियो की जो ड्यूरेशन है थर्टी टू सेकेंड, बत्तीस सेकेंड के मेरी जो है ना वो वीडियो है। अब बात आती है एडिटिंग आप कैसे कर सकते हो। आ, प्रो लेवल की जो है ना वो एडिटिंग होती है, YouTube के ऊपर आपने वीडियोस देखे होंगे। बेसिक बेसिक चीज़ें बता देता हूँ, बाकी आप जो है ना वो जितना इस एडिटर को यूज़ करेंगे इसका कोर्स कर लेते हैं, तो मैंने कंप्लीट डिटेल में वीडियो एडिटिंग ट्यूटोरियल बनाया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। बट जो चीज़ें यूज़ होती हैं उसके बारे में बता देता हूँ। फजूल पार्ट डिलीट करने के लिए आपने वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करना है, जहाँ से आपको लगे कि पार्ट वीडियो का ठीक नहीं है वहाँ पर जाने के बाद आपने स्प्लिट पे क्लिक करना है, उत लेयर्स जो है ना वो सेपरेट हो जाएंगी। अगर सेंटर में है तो इसी तरह आपने थोड़ा सा आगे जाना है, जहाँ तक पार्ट ठीक नहीं है वहाँ पे स्प्लिट करना है, सेंटर में जो है ना अलहदा से एक लेयर सेपरेट हो जाएगी, आपने डिलीट पे क्लिक करना वो डिलीट हो जाएगी। अगर स्टार्टिंग से नहीं ठीक तो इसी तरह आपने स्प्लिट करके उसको भी डिलीट कर देना है। ठीक हो गया। उसके बाद अगर आप अपनी वीडियो में बीजीएम ऐड करना चाहो, बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाना चाहो, या फिर अपनी कोई आप वॉइस रिकॉर्ड करना चाहो, वॉइस ओवर करना चाहो, तो उसके लिए आपने ऑडियो वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ पर फर्स्ट है साउंड्स वाला सेक्शन, इसके ज़रिए आप जो है ना वो अपनी फ़ाइल में से कोई बैकग्राउंड जो है ना वो म्यूज़िक सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, आपकी फ़ाइल में जो भी म्यूज़िक्स होंगे वो आपको शो हो जाएंगे। इसके अलावा आप कोई इफेक्ट अप्लाई करना चाहो एक्सट्रैक्टेड, मतलब कि आप किसी वीडियो में से अपनी ऑडियो निकाल के इसमें लगाना चाहो बैकग्राउंड की सूरत में, रिकॉर्ड अपनी वॉइस वॉइस ओवर करना चाहो, रिकॉर्ड करना चाहो, तो वो आप यहाँ से ईज़िली कर सकते हो। ठीक है, जो भी आप वॉइस रिकॉर्ड करोगे वो आपकी हो जाएगी और लेयर की फॉर्म में आ जाएगी, आप अपनी मर्ज़ी से उसमें जो है ना वो चेंजिंग कर सकते हो। ठीक हो गया, ये भी आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे। अच्छा, शॉर्ट वीडियोस में ना ज़्यादातर क्या होता है कि टेक्स्ट शो होता है और उसके पीछे म्यूज़िक लगा होता है, उसको म्यूज़िक इफ़ेक्ट कहा जाता है। ठीक है, उसको भी आप YouTube से डाउनलोड कर सकते हो, बहुत सारे मिल जाते हैं, डिफरेंट उसके जो है ना नेम्स होते हैं। आप लिखिएगा कि वीडियो Background effects, video background sound effects, वो आपको मिल जाएंगे। Then same procedure है कि आपने साउंड्स में जाना है और सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, जिस भी म्यूज़िक को ऐड करना चाहो, और उस जगह पर जाके उसे आपने प्लेस करना है जहाँ पर आपकी पिक्चर शो हो रही है, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद जी आ, और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आप लगा सकते हो। आप कोई पिक्चर लगाना चाहो, देखिए शॉर्ट के ऊपर ज़्यादातर ना पिक्चर शो करवाई जाती है, किसी ऐप का नेम शो करवाया जाता है। इसके लिए आपने ऐड our layer के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ऐड our layer पे आपने क्लिक करना है, जो भी आपकी पिक्चर है वो आपको यहाँ पर पिक्चर्स आपके शो हो जाएंगे। Then आपने उसको सेलेक्ट कर लेना। जैसा कि यहाँ पर मैं एक थंबनेल सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये देखिएगा ये टॉप पर आ गई। इसको आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, वीडियो के जिस पोर्शन पर लेके जाना चाहो, जहाँ से स्टार्टिंग करना चाहो वहाँ तक आप इसे ड्रैग कर सकते हो, ठीक है। इसकी लेंथ बढ़ाना चाहो वो आप ईजिली बढ़ा सकते हैं, ये भी आप अंडरस्टैंड करके होंगे। उसके अलावा जी वीडियो के ऊपर आप बहुत सारे इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं, आप यहाँ पर मिल जाते हैं। आप अपनी मर्ज़ी का इफ़ेक्ट यहाँ से चूज़ करके अपनी वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जी शॉर्ट वीडियो में ज़्यादातर जूम इन और आउट होता है, ठीक है। वीडियो एकदम से जूम होती है फिर जूम आउट हो जाती है, वो कैसे होती है उसके लिए आपने वीडियो के उस पोर्शन पे चले जाना है जहाँ से आप जूम करना चाहते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पर वीडियो के आ जाता हूँ, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर ना एरो वाले ऑप्शन के बिल्कुल साथ एक प्लस वाला आइकन मिलेगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। Then आपने थोड़ा सा आगे जाना है जहाँ से आप जूम करना चाहते हो। ये देखिएगा मैं आगे आ गया। अब मैं इसको यहाँ से वीडियो को करता हूँ जूम, ठीक हो गया। Then आप अगर जूम आउट करना चाहो थोड़ा सा आगे जाके आप जूम आउट कर सकते हो, ठीक है। इस तरह आप जो है ना वो अपनी वीडियो में एडजस्टमेंट कर सकते हो अपने हिसाब की। अब देखिएगा मैं आप लोगों को प्ले करके दिखाता हूँ, ये मैं डिलीट कर लेता हूँ लेयर।
के साथ शेयर करने वाला हूँ ऑफिस टाई को पहनने का तरीका।
ये देखिएगा ये एक दफ़ा जूम हुआ, ठीक हो गया।
कॉलेजेस के अंदर स्टूडेंट जाते हैं
आप अपने हिसाब से जूम आउट भी कर सकते हो। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक दिखा देता हूँ, ये देखिएगा जूम हुआ।
करने वाला हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ऑफिस टाई को पहनने
अब यहाँ पर मैं जैसा कि लगाता हूँ कि यहाँ से जूम आउट हो, ठीक है। अब देखिएगा, ये देखिएगा अब वीडियो जो है ना जूम आउट हो रही है।
करने वाला हूँ ऑफिस टाई को पहनने का तरीका। कॉलेजेस के अंदर स्टूडेंट जाते।
एक दफ़ा आपने इस ऑप्शन से सिलेक्शन कर लेनी है प्लस वाले से, उसके बाद जूम इन आउट जिस जिस जगह पर जाकर आप करेंगे वहाँ पर आपकी वीडियो के ऊपर इफेक्ट जो है ना वो लग जाएगा। उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, बस बेसिक चीज़ें मैंने आप लोग के साथ शेयर कर दी हैं। अब बैकग्राउंड म्यूज़िक कैसे ऐड कर सकते हो, उसके अलावा आप टेक्स्ट ऐड करना चाहो तो वो कैसे कर सकते हो। आपने ऐड टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर जो भी टेक्स्ट है, समटाइम शॉर्ट वीडियो के ऊपर लोग जो है ना अपनी वॉइस के साथ साथ वाला टेक्स्ट लिखते हैं, उसको कैप्शंस कहा जाता है। कैप्शंस मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप ब्लिंक एप्लीकेशन के ज़रिए लिखें। अब लिखे कैसे जाते हैं कैप्शन, आप एक तो मैनुअल लिख सकते हो, एक ऑटोमेटिक जनरेट कर सकते हो। ऑटोमेटिक ब्लिंक के ज़रिए ही जनरेट होंगे। अगर आप मैनुअल लिखेंगे आपको अच्छा खासा टाइम लग सकता है। ऑटोमेटिक जो जनरेट होते हैं ना उसमें टाइम को नहीं लगता, ईजिली जनरेट हो जाते हैं और आपके वीडियो की वॉइस के साथ साथ आपको टेक्स्ट शो हो रहा होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पर ज़ैन लिखा है, तो इस तरह आप मैनुअल हर वर्ड के साथ साथ अपने टेक्स्ट को एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर आप इसको स्टाइल देना चाहो, जिस भी टाइप का फ़ॉन्ट चेंज करना चाहो, आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, उसके हिसाब से आप मैनेजमेंट कर सकते हो, ठीक है, अपने टेक्स्ट की। और उसकी लेंथ जितनी रखना चाहो वो रख सकते हो। उसके बाद आप इस टेक्स्ट की लेयर के ऊपर जो है ना कुछ साउंड लगाना चाहते हो तो वो यहाँ से आप लगा सकते हो, जिसको साउंड इफ़ेक्ट कहा जाता है। तो ये बेसिक चीज़ें मैंने आप लोग के साथ शेयर की। अगर मैं डिटेल में समझाता तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जानी थी। मैंने एक डिटेल में कोर्स बना रखा है कैपकट से रिलेटेड, उसमें मैंने कैपकट कंप्लीट यूज़ करने का तरीका बताया। मेन चीज़ है आपको ड्यूरेशन बताना और उसका जो है ना वो कैनवस बताना, साइज़ बताना कि वीडियो का कौन सा होता है। उसके अलावा बेसिक चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब प्रो एडिटिंग के लिए आपको इसका कोर्स करना पड़ेगा, जितना आप यूज़ करेंगे उतनी अच्छी आप एडिटिंग कर पाओगे। फाइनल सब कुछ ऐड करने के बाद लास्ट में से आपने एंड में इसका लोगो जो आएगा ना वो रिमूव कर देना है। उसके बाद एरो पे आपने क्लिक करना है, आपकी वीडियो सेव हो जाएगी, गैलरी के अंदर आ जाएगी। कोर्स अगर आप करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।